दोस्तों आप सभी का जो एक्जाम था 36 गर्ड सभी स्पेक्टर भरती का जिसका एक्जाम आपका हुआ है 29 जनवरी को और आज हम 36 गर्ड सभी स्पेक्टर भरती से संबंदित आंसर कोश्चन देखने वाले हैं जो कि आपकी संभावित प्रस्न बनेंगे तो आप लोग प्ली माइनस मार्किंग नहीं था 36 गर्ड सभी स्पेक्टर भरती में और आपका वन डे एक्जाम था ठीक है तो चलिए मैं ज्यादा बाते ना करते हुए चलिए मैं डारेक्ट आंसर आपको पताने वाला हूं ठीक है तो पहला कोश्चन है दूद से क्रिम निकालने में कौन सा ब जो 36 गर्ड सभी स्पेक्टर भरती का उसका संभावित में प्रस्णा का आंसर करा रहा हूं कितना सही है आप लोग एक बार मिला लिजेगा ठीक है तो चलिए सेकंड कोस्चन है किसी विधेयक पर राष्ट पत्ती के नियसेदा धिकार को निरस्त करने के लिए किस बहुमत क जाव सकता होती है तो इसका आंसर भी होगा साधरान बहुमत एक बार आपको आंसर चेक कर लिजेगा ठीक ही कि कितना सही है और कितना गलत और आप लोग बताएगा कि आप लोग कितने नंबर बनांके आए है ठीक है तो चलिए तीसरा क्वेस्टन है एप आई एच मिनना बड़े बांधों को लगभग बांधों है ठीक है बांधों को लगभग 57% बड़े बांध है तो आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा जल्दिस कमेंट करें बताएगा इसका आंसर कौन सा आप लोग लगा है तो इसका आंसर चीन और भारत होगा ठीक है चीन और भा भावित बता रहा हुँ, ये मेरा 5 वर्सों का जो अनुभाव है, इसके अनुसर मैं आपको बता रहा हूँ और व्यापम भी ऐसी एकजाम में अंसर लेने वाला है, ठीक है, चलिए, इसके बात मैं आपको बताता हूँ कि कौन से जोड़ी सोमलित नहीं है, तो चलिए, इसका आंसर आपका हो जाएगा बाल गंगधर ती लाक्यानिक डी जो कि सत्य दोजग सबसे समलित मनिक सुमिलित नहीं है जब कि आपका जमुना लाल बजार सत्य ग्रह आसरम सह दादा भेनों रोजी बंबई ये सुसियान लाला लाजबतर नेशनल ये बिल्कुत तीनों ही सही है ज इस गैस को भारत सरकार द्वारा प्रदूसक निवारन और नियंत्रन अधिनियम दोरा उस्तरजित करने के नुमती नहीं है तो उपर के स्वभी आजाएगा सलफर डाइज आक्साइज कारबन मोनो अक्साइड और नाट्रजन आक्साइड ठीक है इसके आपका आजाएगा स सातों कोस्चन का अंसर है स्वदेशी अंदोलन शुरू किया गया था जो स्वदेशी अंदोलन था आपका बंगाल विवाजन के विरोध में यह बिल्कुल सही होगा आप्साण ए यहाँ पर आप लोगों अपना आंसर यहाँ पर चेक करते जाएगा ठीक है और कौन से गलत रहो किसका नहतिक है चावर का इसके बाद है आपका यदि प्रात्मी घाटे में ब्याज भुकतान को सामील कर लिया जाए तो यह क्या होगा राज़कोसी घाटा होगा आंसर भी ठीक है राज़कोसी घाटा होगा बिल्कुल सही है इसके बाद है दिखिए दसवा का है प्रद्योगी संथान में परम अनन्द सुपर कमिटर चालू किया गया था यह आपको आजाएगा आइटी गांधि गांधी नगा ठीक है आंसर सी होगा इसके बाद है ग्यारवा का है मुगल समराज में निल उत्पादान का सबसे प्रसिद्ध कौन सा है तो यह आपको कौन सा नियालाई के नियादिस और नियंतर महालेका परिच्छप में क्या समानता है यानि कि पद्यूक्ति यह तो बिल्कुल सही है यानि कि नियूक्त वेतन के लिए पद्यूक्ति नियूक्त वेतन और नियूक्ति यानि कि एक दो तीन यानि कि आपसम कौन सा दिख रहे है आपस है इसका पूर्णता वीरोत किया था इसकी प्रक्रिया थी इसके बादई व्यापा है वैज्सैसिक सुत्र कीश के दरहा लिखा गया है है इसके बाद हम बात करें कि अस्तिखा दर्शन कीश में विश्वास करता था आप सभी को मालू है अस्तिका जो दर्सन है वेद का अधिकार है बिल्कुल सही है आप सब ए होगा और व्यापम आपको 90% गारंटी लेता हूँ कि यह आपको आंसर लेगा ही लेगा जो मैं आप सभी को बता रहा हूँ पूनता संभावित है मैं एनलिसिस करके आप सभी को आं पहियां किया तो फटाक से कमेंट करें आप लोग क्या अंसर लगा बारते अरी किया कथन सा ही है ये 1949 में इसका राष्टी करन किया गया था भारती रिजोरगाइंगा ठीक है इसके बाद बारे में बात करें तो कीस राजनतिक संसाय ने पार्टी ने साइमन कमिस्टन को बईसका नहीं किया था इसका आँसर आज आएगा क्या आएगा जलिस कमेंट करेंगा बताईगा क्या इसका एक मिनट ने आपको कमेंट ना करें ठीक है सीधा आंसर आप बताएगा पंजाब यूनिवर्सिटी ठीक है इसका आंसर सीख होगा ये बहुं सारी यूदयत वरसुर कोश्चन पूछे गया था और ये बहुं सारे कोश्चन में आप सभी को पढ़ाया हूं उसमें कम स से कम यहने कि 50% फसा हुआ है जो लोग मैं हाँ बिल्कुल जो लोग पीसिर व्यापां के तयारी कर रहे थे में उनको तयारी करवा रहा था जिसमें डेली क्लासे कर आ था ठीक है साड़े आठ बजे उसमें कम से कम 50% कर जो मैं आपको बताया हूं वैसी कोश्चन फसा हुआ ठीक है इसके बार हम बात करें कि देखिये वहाँ ब्याज की दर जिसने अनुस चीजी बद्य यानि की व्यवसाइग बैंक ने अपना ग्रहा को डरीर नहीं देते क्या आएगा बेस दर इसका आएगा बेस दर ठीक रेपो दर नहीं होगा कौन कौन ने सी लगाए है रेपो इसका मुझे मालूम नहीं है इसका आप लोग आंसर बताएगा इसका मुझे मालूम नहीं है ठीक है मैं इसके बारे में नहीं पता तो आप लोग कौन सा कमेंट कर रहे हैं जल्दीश बताएगा और अंचल प्रदेश में गला तिरपड़ या मणिपूर कौन सा आएगा इसके बाद चले देख लेते हैं, इसके बाद कौन सा question देखते हैं, इसके बाद हम, मैं पूरा जनक कल का वीडियो पूरा डिसकस लेकर आऊँगा, जो सव अपजेट्टू question आया था, तो सव में सव question आपको कल में करा दूँगा, ठीक है, जितना मैं यहां पर पता था, समान देख लिजेगा, एक मिनट न, तुहर पोधा, तुहर द्वार का इकरम, जो सुभारम किये था, कब किये था, जल्दिस कमेंट करके बताईएगा, कौन सा answer आएगा, और इसका answer में आपको बता देता हूँ, यह ग्राम साब की गणपूरती के लिए, पूल सा देस्तों की ज कल के वीडियो में पूरा बता दूँगो कि solution के साथ, solution के साथ आपको मैं बताऊँ को discuss करके कि कौन सा क्या हैगा, पूरा जनकारी में आपको बताने वाला ठूँगे, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, तो जल्दी से वीडियो को subscribe कर लिजेगा, latest time for latest video upload कीजेगा, all per set कर कर दिजेगा, वीडियो को like कर दिजेगा, वीडियो को like कर दिजेगा, प्यारा सा comment कर दिजेगा, कि sir हम Delhi class करने वाले हैं, ठीक है, PSC, अब देखे, PSC पील का जो exam है, आपको 12 फरवरी को होने वाले है, कावे 12 फरवरी को होने वाले है, ठीक है, तो चलिए आप गणी से question को कुन सा होगा, यह बिल्कुल सही है, देखे, जो यह वाला design दिया गए, वो यहाँ पर दिया गए, यानि कि बिल्कुल A सही होगा आपका, ठीक है, इसका answer होगा आपका D, कौन सा होगा, D, ठीक है, कितने लोग इसका answer बनाया है, D, 2, 8, 9, यानि कि 2, 889 कि किन लोगों का आय दियेगा, मैं direct answer बता रहा हूँ, ठीक है, direct, direct answer बता दी रहा हूँ, क्या क्या आएगा, फिर कल हम solution करने वाले है, ठीक है, मैं सका पूरो में basic concept के साथ, solution में आपको बताऊँगा, इसका answer में आपका आजाएगा, यह B, यानि कि Q आएगा, इसके जगा, Q आएगा, answer B 12, ठीक है, उसी प्रकार 10, 16, 16, 15, 21, यानि कि U आपका 21, यानि कि इन दोड़ों को जोड़ेंगे कितना 14 और 2, 16, 17, यानि कि Q, तो answer B होगा, इतना सलल question पूछा गया है, देखें यहाँ पर, इसके बारे में बात करें, तो मैं direct आपको बता आज रहा हूँ, इसका answer क्या होग आप इसका देख लेते हैं, इसका answer भी C होगा, इसे सब पूरा उल्टा उल्टा दिखाई दे रहा है, लेकिन बिल्कुल C सहीं दिखाई दे रहा है, इसका दिसा कैसा बना हुआ है, जो इसका D सा बना हुआ है, ये वाला भाग, ये आपका C में जाएगा, बिल्कुल correct जा कर रहा है, बलकि इन लोगों का answer तो बिल्कुल उसमें match ही नहीं कर रहा है, ठीक है, इसके बारे हम देखेंगे, अब यहां पर इसका answer भी ये होगा, ये उल्टा लिखा गए, ये इस ऐसा टाइप से लिखा गए, इस प्रकार ऐसा आ रहा है, ये वाला, तो इसका answer D होगा, बिल्कुल सही है, कि कौन कौन answer D दिये है, हो गया,